नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। सहकारी बैंकों में अधिक से अधिक खाता खोलने के लिए चलेगा विशेष अभियान। मुर्गी पालन का व्यवसाय करने की सोच रहे युवाओं के लिए सुनहरा अवसर। वायु गुणवत्ता के मामले में Bihar के शहरों के हवा की स्थिति निराशाजनक। Bihar के प्रशासनिक महकमे में हुआ बड़ा फेरबदल। आज है भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल का पच्चीसवां जन्मदिन। चलिए बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सहकारी बैंकों में अधिक से अधिक खाता खोलने के लिए चलेगा विशेष अभियान। सहकारी बैंकों में अधिक से अधिक खाता खोल ग्राहक बनाने के लिए एक विशेष अभियान एक महीने तक चलाया जाएगा। ये अभियान अभी प्रदेश के 290 जिला केंद्रीय सहकारी बैंक की शाखाओं में शुरू किया गया है। इसकी शुरुआत शनिवार को सहकारिता मंत्री डॉक्टर प्रेम कुमार ने की है। सभी पंचायतों के पैक्स मुख्यालय में विशेष अभियान के तहत कैंप का आयोजन होगा। यहाँ इच्छुक ग्रामीण आकर अपना खाता खुलवा सकेंगे। मंत्री प्रेम कुमार ने कहा है कि जिला सहकारी बैंकों में जमा वृद्धि होने से प्रदेश के किसानों, छोटे कामगारों को साख की सुविधा उपलब्ध कराने में मदद मिलेगी ताकि राज्य का सर्वांगीण विकास हो। Bihar के प्रशासनिक महकमे में हुआ बड़ा फेरबदल। बीते दिन प्रदेश के प्रशासनिक महकमे में एक बार फिर से बड़ा फेरबदल देखने को मिला है। इसके तहत तैंतालीस आईएएस अधिकारियों के विभाग में तबादले की खबर सामने आई है। आधा दर्जन से भी अधिक जिलों के डीएम बदले गए हैं, जिसमें सासाराम, जमुई, आरा और शिवहर जैसे कई जिले शामिल हैं। इसके लिए सामान्य प्रशासन विभाग की तरफ से अधिसूचना जारी कर दी गई है। जारी हुई अधिसूचना के मुताबिक Patna में कई विभागों में भी आईएएस अधिकारियों के विभाग बदले गए हैं। वायु गुणवत्ता के मामले में Bihar के शहरों की हवा की स्थिति निराशाजनक। देश के किस शहर की वायु सबसे अच्छी है, उन शहरों की सूची केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय की तरफ से जारी की गई है। इस सूची में Bihar के शहरों की स्थिति निराशाजनक देखने को मिली है। वहीं राष्ट्रीय स्तर पर नेशनल क्लीन एयर सिटी का खिताब गुजरात के सूरत शहर को मिला है। ये पुरस्कार केंद्रीय पर्यावरण मंत्रालय द्वारा आयोजित नीले आसमान के लिए स्वच्छ वायु के अंतर्राष्ट्रीय दिवस के तहत किया गया है। मंत्रालय द्वारा जारी सूची के टॉप टेन लिस्ट में Bihar का एकमात्र शहर गया शामिल है। गया को 10 लाख की आबादी में साफ हवा वाले टॉप टेन शहर में आठवां स्थान मिला है। वहीं Patna को 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों की श्रेणी में चौदहवां स्थान दिया गया है। आज Patliputra Sports Complex में पहली बार Bihar Volleyball League का हुआ आयोजन। आज Patliputra Sports Complex में पहली बार आयोजित होने वाली Bihar Volleyball League का उद्घाटन किया गया। ये लीग 8 से 15 सितंबर तक चलेगी। Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक रविंद्रन शंकरन के अनुसार लीग का आयोजन अर्जुन और द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित वॉलीबॉल प्रशिक्षक जी श्रीधरन के निर्देशन में हो रहा है। इस लीग में छह टीमें भाग लेंगी और मैच प्रतिदिन शाम चार बजे से होंगे। सभी खिलाड़ी Bihar के हैं, जिनमें से 350 प्रतिभावान खिलाड़ियों में से चौरासी को चयनित किया गया है। मैच अंतर्राष्ट्रीय स्तर के टेट्राफ्लेक्स मैट पर खेले जाएंगे। विजेता टीम को एक दशमलव सात पाँच लाख रुपए, उप विजेता को डेढ़ लाख रुपए और तीसरे स्थान पर रहने वाली टीम को एक लाख रुपए पुरस्कार दिए जाएंगे।
जी श्रीधरन के मुताबिक Bihar के चार पांच खिलाड़ी राष्ट्रीय टीम में शामिल होने की क्षमता रखते हैं। लीग की टीमों में Pataliputra Acers, Mithila Spikers, Vikramshila Blockers, Magadh Setters, Takshashila Servers और नालंदा डिफेंडर्स शामिल हैं। बेटियों के प्रति जागरूकता अभियान में महिलाओं से भी आगे पुरुष, Patna पहले स्थान पर। राष्ट्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय बेटियों के प्रति लोगों की सोच बदलने और उन्हें जागरूक करने के लिए अभियान चला रही है, ताकि प्रदेश में लैंगिक भेदभाव, असमानता और एबॉर्शन को पूरी तरह से खत्म किया जा सके। इसके लिए प्रदेश में दो दशमलव छह पाँच लाख लोगों ने शपथ भी ली है। मंत्रालय ने 24 जनवरी 2024 को राष्ट्रीय बालिका दिवस के अवसर पर इसकी शुरुआत की थी। इस अभियान का हिस्सा बनने के लिए हर दिन सैकड़ों लोग मंत्रालय की वेबसाइट पर शपथ लेने के लिए जा रहे थे। पुरुष इस अभियान में सबसे ज्यादा बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं। अभी तक डेढ़ लाख से भी अधिक पुरुषों और एक लाख महिलाओं ने प्रदेश में शपथ लिया है। शपथ लेने वालों में सबसे ज्यादा लोग Patna और दूसरे नंबर पर नालंदा से हैं। Bihta Airport के रनवे के लिए सर्वे का काम हुआ शुरू। शनिवार से Bihta Airport के रनवे के विस्तार के लिए सर्वे का काम शुरू हो चुका है। रनवे के विस्तार का ये काम पश्चिम दिशा से शुरू हुआ है, जिसके तहत पहले दिन 190 मकानों की गिनती हुई है। ये काम एसडीओ दिव्य शक्ति के आश्वासन पर शुरू किया गया है। इस दौरान ग्रामीणों ने कहा कि यदि सर्वे रिपोर्ट में उनके साथ ज्यादती होती है तो वे, वे कोई काम नहीं करने देंगे। आपको बता दें कि एक सौ इक्यानवे एकड़ जमीन का अधिग्रहण किया जाएगा ताकि एयरपोर्ट का रनवे विस्तार किया जा सके। इसके लिए प्रशासन पूर्वी और पश्चिमी दोनों की ओर छोर पर सर्वे करवा रही है। दानापुर एसडीओ ने ग्रामीणों से कहा है कि अभी सिर्फ सर्वे रिपोर्ट भेजी जानी है, इसलिए परेशान होने की कोई बात नहीं है। Bihar में इस वर्ष सामान्य से 26% कम हुई वर्षा। Bihar में मानसून अब खत्म होने की कगार पर है। जैसे वर्षा होनी चाहिए थी प्रदेश में वैसी बारिश नहीं हुई है। अभी तक के आंकड़ों के मुताबिक Bihar में 26% कम वर्षा हुई है। मौसम विभाग ने बताया कि बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का क्षेत्र बना हुआ है, जिस वजह से मौसम बदला हुआ है। हालांकि अभी भी मानसून खत्म होने में 10 से 11 दिन है। उम्मीद की जा रही है कि बच्चे बचे इन दिनों में मानसून रफ्तार पकड़े। Bihar में बीते 24 घंटे में डेंगू के मिले बासठ मरीज। Bihar में डेंगू के मामले में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। प्रदेश में बीते 24 घंटे में अब तक बासठ डेंगू के नए मामले सामने आ चुके हैं। Patna के भी कई इलाकों में डेंगू के मरीजों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। Patna में सबसे ज्यादा डेंगू मरीजों की संख्या बांकीपुर, पाटलिपुत्र और अजीमाबाद अंचल से सामने आए हैं, जिस वजह से Patna डेंगू के मामले में चार सौ छियानवे मरीजों के साथ पहले स्थान पर है। गया में कुल इकसठ डेंगू मरीज मिले हैं और मुजफ्फरपुर में डेंगू मरीजों की संख्या पचपन है। Patna में डेंगू से बचाव के लिए डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह ने सिविल सर्जन और नगर निकायों के कार्यपालक पदाधिकारियों को एंटी लार्वा का सघन छिड़काव कराने के निर्देश दिए हैं।
मुर्गी पालन का व्यवसाय करने की सोच रहे युवाओं के लिए सुनहरा अवसर। यदि आप मुर्गी पालन का व्यवसाय शुरू करने की सोच रहे हैं तो हाजीपुर के रूडसेट संस्थान का 10 दिवसीय निःशुल्क प्रशिक्षण आपके लिए एक अच्छा मौका है। ये प्रशिक्षण 11 सितंबर से शुरू हो रहा है और इसका उद्देश्य युवाओं और किसानों को मुर्गी पालन की तकनीकी जानकारी देना है। इसमें उत्पादन और प्रबंधन के सभी पहलू शामिल होंगे। प्रशिक्षण के अंत में अगर आपके पास पूंजी की कमी है तो संस्थान केनरा बैंक से लोन दिलवाने की सुविधा भी प्रदान करेगा। आवेदन ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों तरीकों से किया जा सकता है। आवश्यक दस्तावेजों में आधार कार्ड, बैंक अकाउंट की फोटोकॉपी, दो passport size photo, ration card और क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट शामिल है। इस प्रशिक्षण के तहत 35 लोगों को मुर्गी पालन की जानकारी देने का लक्ष्य रखा गया है। Bihar में 4000 से भी ज्यादा सरकारी स्कूलों के पास नहीं है अपना भवन। Bihar में 4918 स्कूल ऐसे हैं जिनका अपना भवन नहीं है, जिस वजह से ये स्कूल दूसरे स्कूल के साथ मर्ज कर चलाए जा रहे हैं। इसका खुलासा जून में हुआ है, जब सूचना के अधिकार के तहत इसकी जानकारी मांगी गई। प्रदेश में कुल चौहत्तर हजार सरकारी स्कूल हैं, वहीं 700 स्कूल तो शिफ्ट में चलाए जा रहे हैं ताकि एक से अधिक स्कूलों का संचालन एक ही भवन में किया जा सके। कई जगहों पर तो एक ही कमरे में तीन-तीन कक्षाओं का संचालन किया जा रहा है। हालांकि जिन स्कूलों का अपना भवन है उन्हें अतिरिक्त कक्षा के लिए पैसे दिए गए थे, लेकिन उसका समुचित इस्तेमाल नहीं हो सका। प्रोजेक्ट अप्रूवल बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार 2023-24 में आठवीं तक के 278 भवनहीन विद्यालय का निर्माण होना था, लेकिन केवल एक सौ उनतीस विद्यालयों को ही अपना भवन मिल सका। EOU ने खान इंस्पेक्टर के घर से छापेमारी में कई अवैध संपत्ति का किया खुलासा। आर्थिक अपराध इकाई यानी EOU ने Bihar में भोजपुर के पूर्व खान निरीक्षक रंजीत कुमार के खिलाफ कार्रवाई की है। EOU की टीम ने इनके पांच ठिकानों पर एक साथ दो दिनों तक छापेमारी की, जिसमें आरा में चार और Patna में एक ठिकानों पर छापेमारी की कार्रवाई हुई है, जिसके बाद रंजीत कुमार की बड़ी संपत्ति का खुलासा हुआ है, जहां पता चला है कि इनकी संपत्ति केवल Bihar ही नहीं झारखंड तक भी फैली हुई है। यहां तक कि खान इंस्पेक्टर की बालू माफियाओं के साथ भी साठगांठ की बात सामने आई है। इनकी आय के स्रोत से इनकी संपत्ति करीब छत्तीस फीसदी अधिक है। इनके घर से कई जमीन जायदाद और वित्तीय निवेश से संबंधित कागजात बरामद हुए हैं। मंत्री Jama Khan ने सीएम नीतीश के विकास कार्यों की सराहना करते हुए विपक्षियों पर किया हमला। शनिवार को कैमूर जिले के लिच्छवी भवन भभुआ में तालीमी मरकज द्वारा सम्मान समारोह आयोजित किया गया था, जिसमें अल्पसंख्यक मंत्री कल्याण मंत्री मोहम्मद Jama Khan पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए तेजस्वी यादव और प्रशांत किशोर पर तीखे हमले किए। Jama Khan ने कहा कि Bihar में 2005 के बाद विकास की दिशा में केवल नीतीश कुमार का ही योगदान है। उन्होंने आरोप लगाया कि अन्य केवल निजी कंपनियों के माध्यम से Bihar को लूटने का प्रयास कर रहे हैं और किसी की आभार यात्रा से फर्क नहीं पड़ता। मंत्री Jama Khan ने नीतीश कुमार की सरकार के विकास कार्यों की तारीफ की और कहा कि जनता विकास को देखकर वोट करेगी। चुनाव के समय कई लोग आएंगे, लेकिन इसका Bihar के विकास पर कोई असर नहीं होगा।
औचक निरीक्षण करने पहुंचे पप्पू यादव ने शराबी कर्मचारी का किया खुलासा। रुपौली के अंचल प्रधान लिपिक आनंद पाठक अपनी ड्यूटी के दौरान शराब के नशे में धूर्त थे, तभी वहां पूर्णिया के सांसद पप्पू यादव पहुंच गए और उन्होंने सरकारी दफ्तर के बड़ा बाबू को इस शर्मनाक स्थिति में पकड़ लिया। पप्पू यादव यहां औचक निरीक्षण के लिए पहुंचे थे। प्रधान लिपिक को नशे में देख उन्होंने इनकी जांच करवाई, जिसके बाद इस बात की पुष्टि हुई। इसके बाद बगैर देरी के पुलिस ने इस शराबी कर्मचारी को अपने हिरासत में ले लिया। अब इसे जेल भेज दिया गया है। इस दौरान बीडीओ और सीओ अपने ड्यूटी पर नहीं थे। सांसद पप्पू यादव से कई लोगों ने अंचल में हो रहे भ्रष्टाचार की शिकायत की है। कई लोगों ने तो ये भी बताया कि जमीन के म्यूटेशन के लिए रिश्वत मांगी जाती है। आज है भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल का 25वां जन्मदिन। आज भारतीय टीम के सलामी बल्लेबाज शुभमन गिल का 25वां जन्मदिन है। इनका जन्म आज के ही दिन वर्ष 1999 में पंजाब के फाजिलका में हुआ था। इन्हें बचपन से ही क्रिकेट खेलने का काफी शौक था। इनके पिता लखविंदर सिंह ने इन्हें खेत में क्रिकेट की प्रैक्टिस करवाते थे। इनका जीवन बड़ा ही संघर्षपूर्ण रहा है, लेकिन बहुत ही कम उम्र में इन्होंने अपने जीवन में सफलता पा ली। इनके नेटवर्थ की बात करें तो वो बत्तीस करोड़ रुपए हैं। इन्होंने कई ब्रांड प्रमोशन भी किए हैं। साथ ही ये बीसीसीआई का ग्रेड ए कॉन्ट्रैक्ट भी हासिल कर चुके हैं। इन्होंने क्रिकेट करियर में कई बड़े रिकॉर्ड भी अपने नाम किए हैं। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उन, उनके नाम है पुष्पक कुमार, राकेश मिश्रा, आलोक प्रियदर्शी, राजकिशोर महतो, जितेंद्र ठाकुर, संजीव कुमार, कुश कुमार यादव, गोनर शर्मा, नौसाद रजा, बाबूलाल मरांडी, मोहम्मद साकिर हुसैन, राम बाबू दास। इसी के साथ बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप अपने स्तर से प्रदूषण को कम करने के लिए क्या करते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।